हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का UTKARSH ACADEMY KHILCHIPUR के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। मैं एक बार फिर से हाजिर हुआ हूं आपके सामने यूपी police constable एग्जाम 2024 के लिए reasoning की क्लास लेकर। प्यारे साथियों, आज की इस क्लास में हम लोग reasoning का Practice Set नंबर 4 डिस्कस करेंगे। इससे पहले 3 Practice Set मैं आपको करवा चुका हूं, अगर आपने नहीं देखे तो प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी यूपी पुलिस के नाम से, जहां जाकर आप बाकी के Practice Set को भी लगा लेना है। बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है जो आप लोगों को सभी प्रश्नों को अच्छे से समझना है और सभी को लगा लेना है। और चैनल पर पहली बार यदि आप विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, जिससे आपको सभी क्लास का नोटिफिकेशन तुरंत मिल पाएगा। प्यारे साथियों, चलते हैं आज का पहला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हमारे पास है। निम्नलिखित प्रश्न में अनुक्रम दिया गया है जिसमें एक पद लुप्त है। चार दिए गए विकल्पों में से वह विकल्प चुनिए जो अनुक्रम को पूरा करे। मतलब एक सीरीज हमारे पास दी गई है, इस सीरीज में हमें चार ऑप्शन में से क्या आएगा, करेक्ट आंसर बताना है। तो समझने वाली बात यह होती है कि ये सीरीज आगे कैसे बढ़ रही, 18 से 24 बना या फिर 24 21, क्या चल रहा है इसमें। तो याद रखना प्यारे साथियों, मिक्स्ड सीरीज भी हुआ करती है और ये सीरीज जो आपके लिए लाया हूँ मिक्स्ड सीरीज का उदाहरण है। मतलब 18 से 21 बना, आप कहोगे कितना जोड़ा, 3 जोड़ा, और अब 21 में अगर मैं 3 जोड़ूंगा तो बिल्कुल अपना उत्तर आएगा कितना, तो 21 में 3 जोड़ने पर 24 आएगा, और 24 में यदि 1 छोड़कर 3 जोड़ा जाए तो 27 लिखा है। इसी प्रकार 24 से कितना बना, 27, तो यहाँ भी 3 जोड़ा गया और 27 में 3 जोड़कर 30 बनाया। इस प्रकार से दो सीरीज मिक्स्ड थी, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या आएगा, 24, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अनुक्रम दिया गया है, फिर से हमें लुप्त पद बताना है। एक और सीरीज हमारे पास है, तो इस सीरीज में क्या कंसेप्ट है, 2 से 5 बना, 5 से 10 बना, 10 से 17 बना। तो प्यारे साथियों 2 से 5 बनने में कितना जुड़ा, आप कहोगे यहाँ पर 3 ऐड किया, और फिर कितना ऐड किया, 10 बनाया 5 से, मतलब 5 जोड़ा गया। फिर यहाँ पर कितना जोड़ा गया, 10 से 17 बनाया, मतलब 7 प्लस हुआ, और उसके बाद 17 से 26 मतलब 8 प्लस हुआ। तो एक पैटर्न आपको पता चल गया होगा, 3 2 5, फिर 5 2 7, 7 के बाद 8 नहीं आएगा, यहाँ पर 9 आना चाहिए, क्लियर ना, तभी यहाँ पर हमारा 26 बनेगा, तो 9 जुड़ेगा। अब आगे कितना जुड़ा, यहाँ पर 11 जुड़ा, आगे 37 में कितना जुड़ना चाहिए, तो 2 ऐड करके 11 में 13 जुड़ा, तो 13 जोड़ के 37 में कितना बनाया, 50, 50 में अब कितना जोड़ेंगे, 13 में 2 बढ़ाओ तो 15 जोड़ेंगे यहाँ पर, तो अपना कितना बन जाएगा, 65 बन जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर आ जाएगा।
क्वेश्चन नंबर तीन हमारे पास है, निम्नलिखित प्रश्न में फिर से हमें एक अल्फाबेटिकल सीरीज दिया है और इस सीरीज में उपयुक्त विकल्प का चयन करना है। तो देखो, इसे बेस्ट तरीके से करने का एक तरीका बताता हूँ। अंग्रेजी वर्णमाला में कौन सा अक्षर कितने नंबर पर होता है, उससे आपको क्या करना है, कोडबद्ध कर लेना है। जैसे ए एक नंबर पे होता है, डी चार नंबर पे होता है, एच आठ नंबर पे होता है, एम तेरह पर होता है। तो ये पता चलेगा कि एक को चार लिखा मतलब प्लस का तीन जोड़ा, और यहाँ पर फिर कितना जोड़ा, प्लस चार जोड़ा, तो आठ बनाया। अब आठ को तेरह बनाया मतलब प्लस पाँच जोड़ा। तो पहले प्लस कितना किया यहाँ पर आपको समझ आ रहा होगा यहाँ पर कि यहाँ पर एक में तीन जोड़ा तो चार बना, तो पहले तीन जोड़ा था, फिर चार जोड़ा गया, फिर पाँच जोड़ा गया। अब तेरह में कितना जोड़ेंगे यहाँ पर हम लोग, तो छः जोड़ेंगे, तो तेरह छः कितना हो जाता है, तो आप कहोगे अठारह, ठीक है ना। तेरह छः अठारह नहीं उन्नीस हो जाएगा, मतलब यहाँ पर क्या आना चाहिए, एस आना चाहिए। अब उन्नीस में सात जोड़ेंगे तो कितना बना, छब्बीसवां शब्द लिखा है, तो इसका right answer option number C हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार दिया, यदि चेयर को ये लिखा जाता है तो ऑडिट को क्या लिखा जाएगा। समझने वाली बात यही है कि भाई यहाँ पर जो सी एच ए I R जो चेयर लिखा है दोस्तों, इसको क्या लिखा गया, ई जी, उसके बाद सी एच टी लिखा गया। उसी प्रकार हम ऑडिट को लिखेंगे, ठीक है। तो पैटर्न समझना है, इसीलिए रोज प्रैक्टिस करना है। तो अंग्रेजी वर्णमाला का कंसेप्ट लगा लो। जैसे अंग्रेजी वर्णमाला में सी तीन नंबर पे होता है, एच आठ ए वन आई नौ आर अठारह। इसी प्रकार अंग्रेजी वर्णमाला में ई पाँच G seven C three H आठ टी ट्वेंटी। अब देखो तीन को पाँच बनाया प्लस दो किया, तुरंत पता चलेगा। आठ को सात बनाया माइनस वन किया, एक को तीन बनाया फिर से प्लस दो किया, नौ को आठ बनाया माइनस वन किया, अठारह को बीस बनाया प्लस टू किया। यही चीज आगे अप्लाई कर देना है। तो इनको भी अंग्रेजी वर्णमाला में कौन कितने नंबर पर आता है उससे कोडबद्ध करेंगे। तो ए वन यू इक्कीस डी चार आई कितना हो जाएगा नौ और टी ट्वेंटी हो जाएगा। सेम यही चीज अप्लाई करो, प्लस टू माइनस वन, फिर प्लस टू माइनस वन और लास्ट में प्लस टू। तो दो में एक जोड़ेंगे तो तीन बनेगा, इक्कीस में से एक जाएगा तो कितना बचेगा बीस, और चार में दो जोड़ेंगे छठा शब्द आएगा, नौ में से एक गया आठवां शब्द यहाँ पर आएगा, और बीस में दो जोड़ा बाईसवां शब्द होगा। सी आता है तीन नंबर पर, टी आता, आता है ट्वेंटी नंबर पर, सिक्स मतलब फिक्स, एच आठ और वी बाईस, यानी C T F H V. Option number B इस क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा।
क्वेश्चन नंबर पांच और question very most IMP. Question में लिखा कि पंद्रह गुणा सोलह गुणा अठारह किसी तार्किक रूप से हम करेंगे तो छह सौ उनासी बनेगा और चौंतीस गुणा तेईस गुणा तैंतीस करेंगे तो सात सौ छप्पन बनेगा। अठारह, छब्बीस और बयालीस का गुणा होगा तो इसका मान क्या होगा। देखो ऐसे क्या करना आप लोगों को ये समझना कि भाई इन सब का मल्टीप्लाई करेंगे तो छह सौ उनासी तो नहीं बनेगा, तो अंकों का खेल हो सकता है। जैसे पांच और एक अंक को जोड़ा तो कितना बना छः, और यहाँ पर छः और एक अंक को जोड़ा तो कितना बना सात। संख्या के अंकों को जोड़ना है। आठ और एक अंक को जोड़ा तो कितना बना नौ, तो इनको डायरेक्ट इसने ऐसा ही लिख दिया छह सौ उनासी। यहाँ पर देखो तीन और उसके बाद चार को जोड़ा तो कितना बना सात, और यहाँ पर दो प्लस तीन किया तो कितना बना पांच, और यहाँ पर तीन प्लस तीन किया तो कितना बना छह, यानी इसको डायरेक्ट क्या लिख दिया इसने सात सौ छप्पन। यही चीज आगे अप्लाई करना है तो हम क्या करेंगे एक प्लस आठ को जोड़ देंगे तो कितना बनेगा नौ, और छब्बीस के अंकों को जोड़ेंगे मतलब दो और छह को जोड़ देंगे कितना बनेगा आठ। यहाँ पर भी बयालीस के अंकों को जोड़ेंगे तो चार और दो को जोड़ने पर कितना बनेगा छह, तो नौ आठ छह इसका राइट आंसर बन जाएगा नौ सौ छियासी। ऑप्शन नंबर सी सही जवाब है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यदि गुणा का अर्थ प्लस और जेड का अर्थ भाग, वाई का अर्थ माइनस और पी का अर्थ गुणा, तो दिए गए समीकरण का मान बताना है। दोस्तों करना क्या है, ये जो समीकरण दिया है इसमें यहाँ पर इन चिन्हों को बदल लेना है। कैसे बदलना है, जैसे यहाँ पर लिखा है दस, उसके बाद क्या लिखा पी, तो यहाँ प्रश्न में देखो कि पी का अर्थ क्वेश्चन ने क्या बताया मल्टीप्लाई, तो यहाँ पर अपन लगाएंगे दस के बाद पी की जगह मल्टीप्लाई। फिर अगला संख्या दो ऐसा ही लिखेंगे, फिर लिखा गुणा, और गुणा का अर्थ क्वेश्चन ने बताया था प्लस, तो यहाँ पर लगाएंगे प्लस। फिर लिखा पांच, तो इस पांच को हम ऐसा ही लिख लेंगे। फिर यहाँ y लिखा और y का अर्थ क्वेश्चन ने क्या बताया माइनस, तो यहाँ माइनस लिखेंगे और पांच को ऐसा ही लिख लेंगे, बराबर क्या होगा। अब इसे सोल्व करेंगे बोडमास रूल से, यानी कि पहले मल्टीप्लाई होगा तो दस का गुणा दो से करने पर बीस और प्लस पाँच और माइनस पाँच ऐसा ही लिखो। अब जोड़ लो, बीस और पाँच होता है पच्चीस, और पच्चीस में से पाँच जाएगा तो हमारे पास कितना बच जाएगा बीस, यानी option number C correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, प्रश्न में संबंधित शब्दों या संख्याओं को दिए गए विकल्पों से चुनिए। मतलब जैसे इसका मतलब यह है कि हाथ और बाहा में जिस प्रकार का संबंध है दांत का वही संबंध किससे होगा। तो समझने वाली बात यह है कि हाथ और बाहा में संबंध क्या है, तो आपको बात समझ में आ रही होगी हाथ बाहा से जुड़ा होता है, ठीक है ना। तो दांत किससे जुड़ा होगा, तो डेफिनेटली दांत किससे जुड़े होते हैं, तो मुंह से जुड़े होते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी हमें चूज करना होगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, प्रश्न में संबंधित शब्दों या संख्याओं को दिए गए विकल्पों से चुनिए। मतलब इसने ये कहा कि चार सौ का संबंध 12 से है, तो वही संबंध बताओ ऐसा ही 622 का संबंध किससे हो जाएगा। तो देखो 12 का यदि हम स्क्वायर करें तो हमारा यहाँ पर चार सौ चौरासी नहीं बन रहा है। तो यहाँ पर क्या हो सकता है भाई, बड़ा मजेदार कंसेप्ट हो सकता है। तो देखो हमें क्या करना है, चार सौ चौरासी से कितना बनाना है, 12। तो चार सौ चौरासी के शुरू के दो अंकों को अलग कर लें और ये अंतिम अंक का अगर इसमें भाग लगाएं तो हमारे पास देखो आ रहा है चार एकम चार, चार दूनी आठ, यानी बारह। तो इसी प्रकार यही चीज अपन क्या करते हैं, 622 के शुरू को दो अंक जो है बासठ इनको अलग करके और जो अंतिम अंक है दो, इसका भाग अगर लगाएं तो दो तिया छः और दो एकम दो, कितना आना चाहिए, इकतीस। Option number D correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन नंबर, निम्न शब्दों को उसी क्रम में लिखे जिस क्रम में वे शब्दकोश में पाए जाते हैं। मतलब अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में इनको लिखना है। तो सबका पहला पहला अक्षर चेक करो, यहाँ पर एच लिखा, यहाँ पर एच लिखा, यहाँ पर एच लिखा, एच लिखा। तो एच से कौन पहले आता अंग्रेजी वर्णमाला में, ये कंपेयर हम लोग नहीं कर पाएंगे। फिर अगला शब्द उठा लो, सबका दूसरा दूसरा, तो यहाँ ओ मिला और यहाँ पर यू मिला और यहाँ पर भी ओ मिला और यहाँ पर भी ओ मिला। तो यू पहले आता है या ओ पहले आता है? तो आपको मैं बता दूं यहाँ पर यू सबसे बाद में आता है, तो ये शब्द सबके बाद में आएगा। मतलब यहाँ पर पांच चार शब्द है, चौथे नंबर पर कौन लिखा जाएगा, दूसरा शब्द। अब बाकी को फिर से कंपेयर कर लो, वैसे हमारा आंसर आ चुका है, ऑप्शन नंबर सी को देखिएगा, चौथे नंबर पर दूसरा शब्द आएगा, तो option number C direct correct कर देना। बाकी अगर नहीं आता तो हम आगे और कंपेयर कर ले, जैसे यू लिखा ओ के बाद यहाँ से, और ओ के बाद यहाँ से एम लिखा और ओ के बाद फिर से यू लिखा, तो एम पहले आता है, तो इन दोनों में पहले नंबर पर ये शब्द होगा, मतलब तीसरा शब्द पहले नंबर पर, तो हमारा तीन एक नंबर पे लिखा। इस प्रकार आपने कंपेयर कर लेना है। अगला मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, दिए गए प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर उचित अंक ज्ञात कीजिए। इस प्रकार का अगर आपके पास कोई सारणी आता है तो भाई क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा ये बताना है। तो यहाँ पर कंसेप्ट क्या हो सकता है भाई, यहाँ कोई बड़ा नंबर तो है नहीं जो कहीं ना कहीं छोटे नंबर के कंसेप्ट से बन सकता है। तो हमें क्या करना है, इन अंकों को जोड़ के देखना है। जैसे चार प्लस पाँच प्लस तीन को जोड़ूं तो पाँच चार नौ होगा, नौ तीन बारह, योग कितना बन रहा है बारह। यहाँ भी जोड़ो इन तीनों को, तो बीच वाले में भी जोड़ेंगे तो चार प्लस चार प्लस चार कितना बन जाएगा, चार को तीन बार जोड़ने पर बारह। इसी प्रकार हम क्वेश्चन मार्क के स्थान पर लाएंगे। तो देखो दो अंक तो हमारे पास जोड़ने को हैं, यानी तीन में पांच को जोड़ा तो आठ। अब आठ में कितना और जोड़ूं कि योग बारह बारह बने, क्योंकि सब दूर बारह बना है, तो आठ में अपन कितना जोड़ेंगे यहाँ पर, तो आठ में चार और जोड़ देंगे तो हमारा कितना बन जाएगा बारह। मतलब यहाँ क्वेश्चन मार्क यहाँ कितना आना चाहिए, तो चार आपका आना चाहिए, तो यहाँ पर बारह बन रहा है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन हमारे पास दिया है, प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से भिन्न विकल्प को चुनो। भिन्न का मतलब तीन एक जैसे हैं और एक ऑप्शन अलग है, जैसे पैर और हाथ, आंख और नाक, शरीर और सिर, कलाई और उंगली। इनमें डिफरेंट क्या हो जाएगा? तो देखो मैं आपको बता दूं, आंख और नाक दोनों पास में होते हैं शरीर में, शरीर और सिर, ठीक है ना। शरीर और सिर अगर बात करें तो देखो आंख के नीचे नाक और शरीर के नीचे सिर, और कलाई और उंगली, कलाई के निकट क्या होती है? उंगली, और शरीर में ही जुड़ा होता है कौन? सिर, और आंख के निकट क्या होता है? नाक। अब ये हाथ और पैर दोनों ही क्या होते हैं? अलग अलग होते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। ठीक है, मतलब ये बहुत दूर दूर होते हैं शरीर में, इसलिए ये अलग हो जाएगा, डिफरेंट, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बारह नंबर, प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से भिन्न विकल्प को चुनिए। भिन्न का मतलब यहाँ भी डिफरेंट बताना है, तो इसका मतलब क्या होगा भाई? जैसे समझो अंग्रेजी वर्णमाला में कौन कितने नंबर पर आता है, स्पीड फास्ट इनको कोडबद्ध कर लेंगे। जैसे डी चार नंबर पे आता है, सी तीन पे आता है और बी दो नंबर पे आता है। ऑप्शन नंबर दो को अगर देखें तो एच आठ नंबर पर, आई नौ नंबर पर, जे दस पर, और सी नंबर के ऑप्शन को देखें तो के इलेवन, एल बारह और एम तेरह पे हो जाएगा। और एक्स को अगर देखें मतलब चौथा ऑप्शन तो चौबीस, वाई पच्चीस होगा और जेड कितना होगा? छब्बीस। तो हम लोगों को यहाँ पर छब्बीस। अब देखो पहले ऑप्शन में तो घटते क्रम में मतलब ज्यादा से कम की ओर, और दूसरे ऑप्शन में आठ नौ दस, तीसरे ऑप्शन में ग्यारह बारह तेरह, चौबीस पच्चीस छब्बीस। ये याद रखना यहाँ पर कम से अधिक और लिखे हैं तीन ऑप्शन। बाकी ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? भिन्न मतलब डिफरेंट। क्यों? क्योंकि अधिक से कम की ओर लिखा है। क्लियर ना, यानी कि चार तीन दो। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से भिन्न विकल्प को चुनिए। फिर डिफरेंट बताना है, तो आपको क्या करना है, देखो दो चार लिखा तो दो का दो गुना करेंगे तो चार आता है, और तीन का तीन गुना करेंगे तो नौ आता है। ऑप्शन नंबर बी भी ए के जैसा हुआ, क्योंकि यहाँ पहली संख्या का गुणा उसी में करने से दूसरी संख्या बन रही है, और छह का मल्टीप्लाई पुनः छह से करेंगे तो छत्तीस बन रहा है। अब पांच का गुणा अगर हम चार से करें तब जाके बीस बन रहा है, मतलब स्वयं का गुणा स्वयं से करने पर बीस नहीं आ रहा है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी असमान हो जाएगा, डिफरेंट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास चौदह नंबर, इनमें से कौन सा मूल शब्दों के अक्षरों से नहीं बनाया जा सकता है, उस विकल्प को ज्ञात कीजिए। मतलब एलिमेंट्री, ये एक शब्द दिया है, इसमें जो अक्षर यूज हुए हैं इनका उपयोग करके कौन सा ऑप्शन नहीं बनेगा। L A M E N T, तो L E M E N T ये तो बनाया जा सकता है। ऑप्शन नंबर बी को चेक करें तो यू आ रहा है, और हमें जो एलिमेंट्री शब्द दिया है इसमें यू नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी नहीं बनाया जा सकता है।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह हमारे पास है, लक्ष्मण मेरे घर से पंद्रह किलोमीटर पश्चिम की ओर गया। आपको क्या करना है, जैसे क्वेश्चन को देखा, जब भी कोई व्यक्ति चलना शुरू करता है उसका प्रारंभिक बिंदु बना लो और पंद्रह किलोमीटर पश्चिम दिशा की ओर लाइन ड्रॉ करो, तो यहां से पश्चिम दिशा इधर होती है। अब पंद्रह किलोमीटर की लाइन आपको तुरंत इस प्रकार से बना लेना है। और फिर बाएं मुड़ा और पच्चीस किलोमीटर चला, तो बायां किधर होगा, तो नीचे मुड़ेगा, और कितना चलेगा पच्चीस, तो अपन पंद्रह से थोड़ी बड़ी लाइन ड्रॉ करेंगे। क्लियर। आगे बोला गया बाद में पूर्व की ओर मुड़कर पंद्रह किलोमीटर चला। अब यहां से पूर्व दिशा वापस जिधर आया था उधर ही जाएगा और पंद्रह किलोमीटर की लाइन बनाना है, मतलब सामने वाली लाइन को चेक करो, समांतर है तो ये पंद्रह किलोमीटर के बराबर हो जाएगी। बोला गया बाएं मुड़कर, फिर बोला गया पंद्रह चला। अब बायां वापस ऊपर मुड़ेगा और पंद्रह चलेगा, तो हमें पूरा इसके बराबर नहीं बनाना, क्योंकि ये पच्चीस का था तो पंद्रह थोड़ा छोटा बनाएंगे। क्वेश्चन ने कहा वह मेरे घर से कितनी दूर है, ये दूरी हमें बताना। तो ये पूरा पच्चीस है, मतलब नहीं ये वाला इसके सामने भी पच्चीस होना चाहिए, जिसमें से पंद्रह ऊपर आ चुका है, तो बचा कितना पच्चीस में से आप क्या करो पंद्रह को घटाओ, तो हमारे पास कितना बच जाएगा दस। दस किलोमीटर दूरी पर है वो, और ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, पांच व्यक्ति ए बी सी डी व ई आपके सामने मुंह करके एक पंक्ति में इस प्रकार बैठे। जब ऐसा क्वेश्चन आए आपके सामने मुंह करके बैठे, आपको हमेशा ऊपर बिठाना है, उत्तर दिशा की ओर मुंह करे, चाहे किधर भी बिठाने की बात करें, और पंक्ति में बैठे इस प्रकार से सभी लोग। और आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है कि इनका दायां इधर होगा और इनका बायां इधर होगा, बस आप लोग बहुत इजीली बिठा पाओगे। ठीक, इतना आपको समझना है। क्वेश्चन में कहा गया डी सी के बाईं ओर बैठा है, डी कहाँ बैठेगा, सी के बाईं ओर, तो पहले सी को यहाँ बिठा दो और डी इसके बाईं ओर, तो डी इसके बायां किधर होगा, इधर होगा, तो यहाँ बैठ जाएगा डी, ये दोनों इस प्रकार बैठ जाएंगे। और बी ई के दाईं ओर बैठा है, देखो यहाँ बी को बिठाएंगे, बी जो रहेगा ई के दाईं ओर, तो ई को अपन इधर बिठाएंगे तो ई का दायां इधर होगा, तो इधर बी हो जाएगा। अभी इनके साथ इनको नहीं बिठाना। आगे बढ़ते हैं अपन, ए सी के दाईं ओर, ए कहाँ बैठा, सी के दाईं ओर, तो सी का दायां इधर है, तो यहाँ पर कौन बैठ जाएगा, ए, ठीक है ना, ए सी के दाईं ओर और बी डी के बाईं ओर, बी कहाँ बैठेगा, डी के बाईं ओर, तो डी को हमने बिठा दिया और डी का बायां इधर रहेगा, तो यहाँ पर कौन बैठ जाएगा, बी। और हम लिख चुके हैं यहाँ पर कि बी जो रहेगा ई के किधर रहेगा, दाईं ओर, तो इसके इधर कौन बैठ जाएगा, डेफिनेटली ई। इस प्रकार कितने, पांच लोग को बिठा दिया। तो ई पंक्ति के एक छोर पर बैठा है, बिल्कुल बैठा है, ठीक है ना। तो पंक्ति के बीच में कौन बैठा है, तो बीच को चेक करो डी, बीच में दोनों साइड से बराबर छोड़ दिया जाए, कौन बैठा, डी। ऑप्शन नंबर डी ही इसका करेक्ट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर सत्रह हमें दिया है, निम्न उत्तर आकृतियों में से संबंधित आकृति का चयन करो। मतलब प्रश्न आकृति दी है, इनके जैसी उत्तर आकृति कौन सी रहेगी, करेक्ट आंसर बताना। तो देखो, जिस प्रकार पहली और दूसरी आकृति में संबंध है, वैसा ही संबंध तीसरी और चौथी आकृति में हमें बनाना है। तो यहाँ पर मैं बता दूं, प्रथम से द्वितीय आकृति में आप देखिएगा जो डिजाइन है, ये याद रखना दक्षिणावर्त मतलब घड़ी की दिशा में, ठीक है ना, नब्बे डिग्री घूम गई है, याद रखना नब्बे डिग्री घूम गई है ये इधर, ठीक है ना। इसी प्रकार ये वाली आकृति से इसको भी, तो ये तीसरी आकृति को नब्बे डिग्री अगर दक्षिणावर्त घुमाएंगे तो ये त्रिभुज भी टेढ़ा हो जाएगा और ये वाला जो डायग्राम दिखाई दे रहा है ये भी खड़ा हो जाएगा। तो आपको ऐसा कोई ऑप्शन दिखता है तो आप देखिएगा ऑप्शन नंबर सी एकमात्र दिखाई दे रहा है, जिसमें ये बाहरी डिजाइन अगर खड़ी होगी ना तो ऐसी दिखेगी नब्बे डिग्री में, क्लियर ना। तो ऑप्शन नंबर सी आपने लगा देना है। अठारह नंबर दिया है क्वेश्चन में, निम्नलिखित आकृतियों में से ऐसे डॉक्टर की संख्या याद कीजिए जो खिलाड़ी तथा कलाकार दोनों ही है। प्यारे साथियों, कलाकार तथा खिलाड़ी दोनों ही है। ये चार डायग्राम दिए, एक वृत्त है जिसके अंदर सभी खिलाड़ी हैं और ये जो वर, आयत दिया है इसमें कलाकार है सभी लोग और डॉक्टर इस वर्ग में। तो ऐसी संख्या आपको ढूंढना है जो याद रखना खिलाड़ी तथा कलाकार दोनों हैं, ठीक है ना, और डॉक्टर भी है। मतलब इन तीनों में कॉमन संख्या देखो, आप कहोगे सर पांच हो जाएगी तो नहीं, क्योंकि ये पांच कलाकार वाले में नहीं है। चार भी आपका आंसर नहीं होगा क्योंकि ये डॉक्टर में नहीं है, और छह भी आपका आंसर नहीं होगा, क्यों? क्योंकि ये छह जो है डॉक्टर में नहीं है। अब देखो आप सात को, ये जो सात दिखाई दे रहा है ये कलाकार वाले डायग्राम में भी है, डॉक्टर वाले में भी और खिलाड़ी में भी, यानी कि सात ऐसी संख्या है जो डॉक्टर भी है, खिलाड़ी भी और कलाकार भी है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हम कर देंगे। अगला क्वेश्चन है उन्नीस नंबर, यदि 324 गुणा 150 बराबर चौवन होता है, ठीक है, इसका मतलब यही लॉजिक है यहाँ पर, दो सौ इक्यावन गुणा चार सौ दो बराबर अड़तालीस होता है और 523 गुणा दो सौ छियालीस बराबर 120 होता है, तो हमें छह सौ इक्यावन गुणा तीन सौ पैंतालीस का मान हमें बताना है। ये कैसे हो सकता है, हम चेक करते हैं। तो भाई यहाँ देखो, इन सब का गुणा करेंगे तो चौवन इतना छोटा तो नहीं बनेगा, तो यहाँ अंकों का खेल हो सकता है। मतलब तीन तीन सौ चौबीस के अंकों को जोड़ेंगे, तीन दो प्लस चार, तो ये कितना बन रहा है, तीन दो पाँच और चार नौ, क्लियर। और इसके मल्टीप्लाई में मल्टीप्लाई लगा, 150 के अंकों को भी जोड़ेंगे हम लोग यहाँ पर, तो 150 में अंक जो है एक प्लस पाँच प्लस जीरो, तो यहाँ टोटल कितना बनेगा छः, और नौ का गुणा छः से करेंगे कितना बन रहा है चौवन।
यही चीज अगले में अप्लाई हो रही है। देखो यहाँ पर इसके दो सौ इक्यावन के अंकों को जोड़ेंगे तो पाँच दो सात और एक आठ बनेगा, और चार जीरो दो कितना बनेगा छः, तो आठ गुणा छः करेंगे कितना बना अड़तालीस। यही चीज यहाँ पर दो, पाँच सौ तेईस गुणा दो सौ छियालीस में अप्लाई हुई है। पाँच दो सात तीन कितना बना दस, और यहाँ पर इसका गुणा करना इसके अंकों के योग से, चार दो छः और छः कितना बारह, तो बारह धाम कितना होता है एक सौ बीस। यही चीज आगे अप्लाई करना है, तो छः प्लस पाँच प्लस एक इन अंकों को भी जोड़ना है, और जो तीन सौ पैंतालीस वाली संख्या है तो इसके अंकों को भी जोड़ना है, तीन प्लस चार प्लस पाँच, और इनका गुणा करना है, छः पाँच ग्यारह और एक बनेगा बारह, मल्टीप्लाई यहाँ पर करना आपको चार तीन सात और पाँच कितना बारह, और बारह का गुणा बारह से करेंगे तो one forty four, option number C correct answer बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस है, यदि नोएडा को ये लिखा जाता है तो इसी कूट भाषा में मेरठ को क्या लिखा जाए। तो वही चीज समझने वाली बात यह है कि ये जो नोएडा है, नोएडा है इसको ये जो लिखा गया एस टी, उसके बाद एन आई एफ, ये कैसे लिखा गया, यही चीज अपन अप्लाई करेंगे मेरठ में, M double E R U T Meerut में। क्लियर। तो देखो यहाँ पर अंग्रेजी वर्णमाला का कंसेप्ट हो सकता है, हाँ कि नहीं हो सकता है, हो सकता है। एन चौदह नंबर पे आता है और एस उन्नीस पे आता है, मतलब प्लस पांच किया, ओ पंद्रह पर और टी बीस पर, मतलब यहाँ भी प्लस पांच किया, और आई नौ पे आता अंग्रेजी वर्णमाला में, एन चौदह पर, तो यहाँ पर नौ पर नौ प्लस पाँच चौदह, और डी कितना चार, आई नौ, नौ चार में पाँच जोड़ा तो नौ, ए वन और एफ कितना आता है छः, तो यहाँ भी प्लस पाँच किया। मतलब हमें पैटर्न समझ आ गया कि प्लस फाइव का कंसेप्ट है। यही चीज एम तेरह ई पाँच ई पाँच आर अठारह यू इक्कीस और टी ट्वेंटी, यही चीज आगे मेरठ में अप्लाई करना। सब में पाँच पाँच जोड़ दो, सब में हम लोग क्या करेंगे पाँच पाँच जोड़ देंगे, और जो आएगा उतने नंबर के शब्दों को लिखना है। तो तेरह पाँच अठारह, अठारह पे आर, और यहाँ पाँच पाँच दस और दस पे होता है जे, और पाँच पाँच दस फिर से आएगा जे, और यहाँ पर अठारह पाँच हो जाएगा तेईस, और तेईस पे आएगा डब्ल्यू, यहाँ पर इक्कीस और पाँच को जोड़ेंगे छब्बीस, और छब्बीस पे आता है जेड, और बीस और पाँच होता है पच्चीस, पच्चीस पे आएगा वाई। ऐसा कोई ऑप्शन है R double J W Z Y, R double J W Z Y, option number C correct answer बन जाएगा। इक्कीस नंबर मोस्ट आईएमपी, यदि माह की नौ तारीख रविवार के पहले दिन पड़ती है तो बताओ एक तारीख को किस दिन पड़ेगी। मतलब कोई महीना था जिसकी नौ तारीख रविवार के पहले पड़ेगी। अब रविवार के पहले क्या आता है ये बताओ, तो रविवार में से अगर एक घटा दे तो मतलब उसके पहले क्या आता है शनिवार। तो इस क्वेश्चन ने ये कहा कि अगर किसी महीने की 9 तारीख को, याद रखना किसी महीने की 9 तारीख को क्या था, शनिवार था, ये क्वेश्चन का कहना है। तो हमें बताना उस महीने की 1 तारीख को क्या होगा, उसी महीने की क्या करना है, 1 तारीख का दिन हमें बताना है कौन सा होगा। तो प्यारे साथियों, जब ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो हम ये समझेंगे किसी महीने की 9 तारीख का दिन दिया है और 1 तारीख का दिन हमसे पूछा है, मतलब हमें कैलेंडर में किधर जाना है, पीछे जाना है। तो आप लोग डायरेक्ट क्या करना, 9 में और 1 में अंतर देखना कि दिनों की संख्या कितनी है। तो 9 में से 1 घटाया कितना बचा, 8, 8 में लगाना 7 का भाग और निकालना क्या है, शेषफल। तो 9 मतलब 8 में 7 का भाग देंगे, शेष कितना बचा, 1। अब देखो अगर कैलेंडर में पीछे जाना है तो दिए गए दिन में से एक घटा दो और आगे जाना है तो एक जोड़ दो। तो हम क्या करेंगे, शनिवार में से एक घटा देंगे क्योंकि हमें कैलेंडर में पीछे जाना है। तो शनि में से एक गया, क्या बचेगा, शुक्रवार। इसका राइट आंसर क्या बन जाएगा, शुक्रवार। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर 22, अमित पूर्व दिशा में 15 किलोमीटर गया। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, जब कोई व्यक्ति कहीं से भी चलना शुरू करते तो एक स्टार्टिंग पॉइंट बनाओ। 15 किलोमीटर गया वो किधर, पूर्व दिशा में, तो यहां से पूर्व दिशा इधर होती है, आप जाओ 15 किलोमीटर का लाइन बनाओ। तब वहां बाएं मुड़ा और 5 किलोमीटर गया तो बायां ऊपर होगा और 5 किलोमीटर का लाइन थोड़ा छोटा अपन बना लेंगे। क्लियर। अब यहाँ पर वो आ चुका है, वहां 15 किलोमीटर चला, फिर बाएं मुड़कर 15 चला, मतलब बायां इधर होगा। अब 15 जा रहा है तो नीचे वाली लाइन के बराबर यहाँ आ जाए क्योंकि ये 15 के बराबर रहेगी। अब ये कह रहा अमित प्रारंभिक स्थान से कितनी दूर है, तो यहां से यहां तक ये 5 है तो ये वाला भी कितना बनेगा, 5। तो आरंभिक बिंदु से कितनी दूर हो जाएगा, 5 किलोमीटर। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है 23 नंबर, इन विकल्पों में से कौन सा वर्ग अक्षरों A Z E V G T D W के ग्रुप के समान है। बात को समझना, तो मतलब इन चारों अक्षरों के समान हमें चारों ऑप्शन में से ढूंढना है। तो ए का विपरीत अंग्रेजी वर्णमाला में जेड होता है और ई का विपरीत क्या होता है, वी होता है, ई वी है ना। और जी का विपरीत अंग्रेजी वर्णमाला में क्या होता है, टी, और डी का विपरीत होता है डब्ल्यू। My dear मैं आपको बता दूं, यहाँ पर ऑप्शन को भी चेक करें, क्या डब्ल्यू का विपरीत जेड होता है, नहीं। यू का विपरीत डी नहीं होता है, एच का विपरीत एस होता है, है ना, और बी का डब्ल्यू नहीं होता है, तो ऑप्शन नंबर सी, ठीक है ना, इन अक्षरों के समान हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24 हमारे पास है, जिस प्रकार धकेलना संबंधित है खींचना से, उसी प्रकार फेंकना निम्नलिखित में से किससे संबंधित होगा। तो प्यारे साथियों, धकेलना मतलब खींचना, धकेलना का विपरीत दिया है, ठीक है, उसी प्रकार हमें फेंकना का विपरीत शब्द लगाना है। तो फेंकना का मतलब क्या होता है, समेटना। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
तो दोस्तों आज की इस क्लास में हम लोग इतना ही पढ़ेंगे। तो Practice Set आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताओ, और जितने भी Practice Set डेली आपको करवाए जा रहे हैं सभी को आप जरूर लगा लें। आप यकीन मानिएगा मैथ reasoning के सिंगल क्वेश्चन को भी गलत नहीं करके आओगे अगर रेगुलर आप लोग क्लास करोगे। मिलेंगे नेक्स्ट वाले पार्ट में, तब तक पढ़ते रहिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।